जी हाँ नमस्ते परणाम दोस्तों गजब आप लोगों ने तो गजब ही कर दिया धनजे धरकिन को उपर आज आप लोगों ने इतना ज़्यादा प्यारों सपोर रिखाया इतना ज़्यादा कि धनजे धरकिन के जिन्दगी में चार चांधी लग गए क्योंकि दोस्तों धनेजे धरकन के पास आज आप लोगों के बज़े से हर एक वो खुशी है जो एक रईस इंसान को रहना चाहिए जैसे की घर, बाइक, कार, नाम, पहचान, इज़त, आज जो भी कुछ है वो सब आप लोगों का देना है और इन सभी चीजों का क्रेडिट आप लोगों के जाता है क्योंकि दोस्तों आज आप ही लोगों के बज़े से धनेजे धरकन आज इतने बड़े मुकाँ पर पहुंचे है तो इसका क्रेडिट आप लोगों को ही जाना चाहिए लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को धनजे धरकन के पूरी जर्णी के बारे में बात करने वाले हैं और दोस्तों हम आप लोगों को धनजे धरकन के बारे में हर एक वो महनत और हर एक वो संगर्ष दिखाने वाले हैं जो एक सिंगर को सुनना चाहिए, जैसे कि दोस्तों अगर आप लोगों में कोई भाई सिंगर बनना चाहता है, तो आप लोग कितना जयादा महनत करेंगे, तो धनन जय दरकन जैसा कलगार हो, तिन बड़े कलकार बन सकते हैं. दोस्तो आज का ये वीडियो आप लोगों को देख अगर आप लोग फुल वीडियो देखेंगे तो साथ आप लोग भी मोटिवेट हो जाएंगे अगर किसी भाई का सफना पूट चुका है कि मैं सिंगर नहीं बन सकता हूं कि जो अगर नया सिंगर कलाकार बना चाता हैं तो अगरा हैं लोगों के लिए आज का ये वीडियो काफी ज्यादा मॉटिवेस्णल टैप का होने वाला है तो दोस्तो ये वीडियो थोड़ा सा अलंभी हो सकता है तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर दिखें कि दूस्तो इस वीडियो के तुरू आप उपर ही नहीं हो पाया जीतना होना चाहिए कि अब आप लोगों को बताओगा हर एक वो सिंगर हर एक वो कलकार शुरुफ़ाती दोर में अच्छा गाना नहीं गापाता है लेकिन डोश्तों वहां सक्सेस तो नहीं हुआ लेकिन उस studio से धनेजे धरकन को एक रियाज मिल गया गाना गाने का तरीका मिल गया कि कैसे गाना गाया जाता है जब दोस्तों आप लोगों को बता दे धनेजे धरकन अपने गाउं में गाना गाता था तो उस समय उतना ज़्यादा उसको response नहीं मिलता था तो धनेजे धरकन के पास एक दोस्त था जो साइट आप लोगों उनको अच्छी तरीके से जानते होंगे एक मिठो मार्चल हो गये एंड उनके साथ एक और भी फ्रेंड था जो धनेजे धरकन का गाना सुनकर उन्हें ले गया था RCM Music Company के मालिक से यानि की राकेश कुमार से मिलवाया था साइट आप लोगों को पता है धनेजे धरकन आज इतने बड़े कलकार बने हैं तो RCM Music Company के ही वज़े से बने हैं तो RCM Music का उसमें बहुत बड़ा आहां थे जो धनेजे धरकन को आज इतने बड़े मुकाम पर पहुंचाया है क्योंकि धनेजे धरकन RCM Music Company के मालिक राकेश कुमार से जब मिला था तो धनेजे धरकन को एक रियाज करवाने के लिए बोला था और जब राकेश कुमार ने उसका एक्जामपल सुन लिया तो धनेजे धरकन को मुकाद दे ही दिया कि दो दिन बाद आप इस अस्टूडियो में गाना गा सेक्ट है कि यह गाना पहले ही गाना इतना तेजी से वायरल हो गया इतना तेजी से कि आज आज आगर आप लोगों के राकेश कुमार समझ गे तो यह एक अच्छा कलाकार है तो इसका agreement क्रियेट कर दिया ता है नहीं कि agreement बनवा दिया था तीन साल के लिए जब कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा धनेंजे धरकन आखिर इतना ज़्यादा बिवाद में क्यों फस रहा था धनेंजे धरकन के पास agreement था जो agreement की बज़े से धनेंजे धरकन का गाना आता है लेकिन दोस्तों आप लोगों को बता है तो इसमें आर्चे धरकन को आज इतने बड़े मुकाम पर पहुंचा दिया है लेकिन दोस्तों आप लोगों को कुछ खास बात बता थे एक सिंगर को सुपर हिट होने के लिए दोनों आदमी निजे धरकन की यहां तक पहुंचने के लिए बहुत जयादा संगर्स किया जैसे की दूस्ता आप लोगों को बता है तना टोर्चित कर जा रहा था इतना जयादा धोखा मिलवा दय न्या उन प लोगों को कि आई बता है धने-जे-धरकन रहते थे तो आज धने-जे-धरकन यहां तक पहुंच भाए लेकिन दोस्तों अगर आप लोगों मेंसे कोई भाई सिंगर बनना चाहता है तो सबर कीजिए और टाइन्ट को अपने दिखाने की कोसिस के अग गाने को में सा रियाज करते रियार कि आप लोगों के अंदर में वो टाइलेंट आ जाए जो एक सिंगर के पास वाकई में रहना चाहिए तो फिलाल दोस्तों यह था एक स्टोरी जो हम धनेंजे दर्किन के बारे में आप लोगों तक शेयर करना चाहते हैं हमें उमीद है आप लोगों के वीडियो देखने में ज़रूर अचा लगा होगा अगर आप लोगों के वीडियो देखने में अचा लगा है तो पिलिजिए इस वीडियो के लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर किजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद